Hello everyone, welcome to Finstreet. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमें blockchain टेक्नोलॉजी की सक्सेस में जो दो शुरुआती नाम देखने को मिलते हैं बिटकॉइन और इथीरियम, उनकी बात करेंगे। किस तरह blockchain टेक्नोलॉजी में रिवोल्यूशन आया, क्या चेंजेस देखने को मिले धीरे धीरे, उसकी भी बात करेंगे। एंड एक ऐसे प्लेटफॉर्म की भी बात करेंगे जो बिटकॉइन और इथीरियम के स्ट्रॉन्गेस्ट एलिमेंट्स को कंबाइन करता है एंड एक अच्छा प्लेटफॉर्म बनाता है। क्या फीचर्स हैं वो भी देखेंगे, किस तरह आप सबके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है वो भी वॉच आउट करेंगे एंड किस तरह वो स्केलेबिलिटी प्रोवाइड करता है वो भी वॉच आउट करेंगे। सो, जो भी डिटेल्स हम इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं वो आप सबके लिए जाननी बेहद ज़रूरी होने वाली है। सो, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सो, हम स्टार्ट ऑन करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं blockchain इवोल्यूशन के बारे में कि किस तरह हमें blockchain की दुनिया में चेंजेस देखने को मिले। तो सबसे पहले फेज की बात की जाए तो वो था बिटकॉइन का, जिसने blockchain टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस किया। काफ़ी लोग यहाँ पर बिलीव करते थे, मानते थे कि जो बिटकॉइन और blockchain है वो एक चीज़ है, लेकिन ऐसा नहीं है। बिटकॉइन आया 2008 में एंड वो बना first application of blockchain technology. Satoshi Nakamoto ने भी अपने वाइट पेपर में ये डिटेल किया था कि एक electronic peer to peer system है। तब से जो बिटकॉइन है वो एक एप्लीकेशन है blockchain का। काफ़ी एयरवेव्स यहाँ पर हिट किए हैं एंड यहाँ पर काफ़ी प्रिंसिपल्स को भी लेवरेज किया गया है एंड डिजिटल लेजर टेक्नोलॉजी की कैपेबिलिटीज़ को भी यहाँ पर इम्प्लीमेंट किया गया है। इसके बाद अगर सेकंड फेज की बात की जाए तो वो था इथीरियम। इथीरियम ने यहाँ पर सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स को। हम देखते हैं आए दिन हमें रोज़ न्यू इनोवेशंस देखने को मिलती है एंड इस इनोवेशन के वर्ल्ड में काफ़ी यहाँ पर blockchain टेक्नोलॉजी में काफ़ी इम्प्लीमेंटेशंस होती हुई दिखाई दी। ऑफिशियली लॉन्च हुआ था इथीरियम 2015 में, तो ethereum blockchain एक बन गई एक one of the biggest application blockchain technology की एंड यहाँ पर उसने सपोर्ट दिया स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स को एंड और भी काफ़ी फंक्शंस देखने को मिले। फिर 2018 में हमें blockchain 3.0 देखने को मिली, that is the future. Blockchain history और इवोल्यूशन सिर्फ इथीरियम और बिटकॉइन के साथ नहीं रुक जाते, फिर भी हमने काफ़ी इंप्लीमेंटेशंस देखी, मींस काफ़ी यूनिकनेस देखी इथीरियम और बिटकॉइन में एंड जिनके साथ साथ हमें काफ़ी यहाँ पर blockchain टेक्नोलॉजी कैपेबिलिटीज़ को लेवरेज होता हुआ दिखा है, मींस काफ़ी इंप्लीमेंटेशंस हुई है। एंड अब हम ये देख रहे हैं कि जो web 3 है उसकी काफ़ी हाइप बनी हुई है। तो इसी के साथ अब मैं आपको इंट्रोड्यूस कराती हूँ एक प्रोजेक्ट के साथ, that is Syscoin. Syscoin क्या करता है? ये बिटकॉइन और इथीरियम की जो स्ट्रॉन्गेस्ट कंपोनेंट्स है, स्ट्रॉन्गेस्ट एलिमेंट्स है, उनको कंबाइन करता है एंड एक ऐसा नेटवर्क बनाता है आप सबके लिए जो कि ज़्यादा सिक्योर है, रिलायबल है। Syscoin proof of work blockchain है एंड ये मर्ज्ड माइन है बिटकॉइन के साथ।
एंड इसके पास मीन्स हम कह सकते हैं कि यहाँ पर बिटकॉइन और इथीरियम के बेस्ट पार्ट्स हैं। प्रोवाइड करता है ज़्यादा security, flexibility and scalability. Syscoin NEVM भी है जो कि नेटवर्क इन्हांस्ड वर्चुअल मशीन है, जिसके काफ़ी अच्छे फंक्शन देखने को मिलते हैं। NEVM के साथ जो Syscoin है वो यहाँ पर कंबाइन करता है बिटकॉइन और इथीरियम के स्ट्रॉन्गेस्ट एलिमेंट्स को, तो वो इनको कंबाइन करता है एक single decentralised coordinated financial computation platform पे एंड दोनों के एस्पेक्ट्स को इम्प्रूव करने पे काम करता है। Syscoin का जो NEVM है वो इस तरह से डिज़ाइन है कि यहाँ पर प्रोवाइड किया जा सके स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स को, जो प्रोवाइड स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स एंड यहाँ पर इंटरऑपरेबिलिटी प्रोवाइड की जा सके जो स्केल करेगी स्मार्ट सिटीज़ को एंड और भी डेवलपमेंट्स देखने को मिलेगी, वो भी कम कॉस्ट पे एंड ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी और ज़्यादा अच्छे हमें डिसेंट्रलाइज सेटलमेंट्स होती हुई दिखाई देंगी जो सिक्योर्ड है बिटकॉइन के खुद के proof of work security model से, वो भी थ्रू मर्ज्ड माइनिंग। तो काफ़ी अच्छे इसके फीचर्स देखने को मिलते हैं। अगर और फीचर्स की बात की जाए, NEVM के और फीचर्स की बात की जाए तो ये इस प्लेटफॉर्म को ज़्यादा इंटरऑपरेबल और स्केलेबल बनाता है। ZDAG भी है जो कि इनका इंस्टेंट सेटलमेंट प्रोटोकॉल है जिसे यूज़ किया जाता है कि यहाँ पर एनेबल किया जा सके fast Syscoin platform token transfer को, फैसिलिटेट करता है माइक्रो पेमेंट्स एंड यहाँ पर काफ़ी टोकनाइज्ड प्रोजेक्ट्स को भी बेनिफिट करता है। अगर मैं यहाँ पर मास्टर नोड्स की बात करूँ तो Syscoin के मास्टर नोड्स भी हैं जो फुल नोड्स हैं जिन्हें इंसेंटिवाइज किया जाता है कि वो ऑनलाइन रहे एंड ऑपरेट करे 24/7। करंटली बात की जाए, अभी की बात की जाए तो जो मास्टर नोड है वो प्रोवाइड करते हैं टू सर्विसेज। पहली है चेन लॉक्स जो इंक्रीज करती है चेन की सिक्योरिटी ओवर एंड अबव जो हमें सिक्योरिटी देखने को मिलती है proof of work blockchain में, तो उनसे भी ज़्यादा सिक्योरिटी। एंड सेकंड है ये एनेबल करती है फास्ट ZDAG पेमेंट प्रोटोकॉल को। तो ये थे फीचर्स NEVM के। अगर मैं यहाँ पर फीचर्स की बात करूँ Syscoin के, यहाँ पर आप लॉन्चेस कर सकते हो इस फास्ट, रिलायबल और हैसल फ्री नेटवर्क पे जो आपकी एप्लीकेशंस को और ज़्यादा स्केल करेगा और ज़्यादा स्केलेबिलिटी प्रोवाइड करेगा। यहाँ पर आप डिज़ाइन कर सकते हो most ambitious future proof projects को, मीन्स आपको यहाँ पर डर भी नहीं होगा कि स्केलेबिलिटी कम हो रही है या आपको ज़्यादा फी पे करने का भी डर नहीं होगा। अगर मैं इनके रोड मैप की बात करूँ तो यहाँ पर काफ़ी टोकन लिस्टिंग्स होनी है, यहाँ पर उनकी इंटीग्रेशन भी देखने को मिलेगी मल्टी चेन के साथ, और भी अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं NEVM पे जो लॉन्च होने वाले हैं। अगर जैसे कि मैं बात करूँ जैसे कि Syscoin डेक्स, एंड यहाँ पर अगर मैं Syscoin डेक्स की बात करूँ तो दैट इज़ पेगासस जो कि फर्स्ट डेक्स है एंड AMM है जो बना हुआ है Syscoin के NEVM पे। यहाँ पे आप स्वैप, अर्न और बिल्ड कर सकते हो leading decentralised crypto trading protocol on Syscoin. और प्रोजेक्ट्स की बात की जाए तो जैसे कि लग्जी जो कि powerful and user friendly NFT market place है। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पर इसकी फंक्शनिंग देखने को मिलती है। आई होप आप सबको काफ़ी कुछ समझ आ गया होगा आज की इस वीडियो से। आपके क्या व्यू पॉइंट्स हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए एंड आपको Syscoin का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं एंड और फंक्शंस को यहाँ पर डेवलप कर सकते हैं। So this was for all about today. Thanks for watching our video. We will come again with another such information. Till then, stay tuned and follow Finstreet for more such updates.